Welcome to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं fruit custard. तो आइए देखते हैं उसकी रेसिपी कैसे बनाते हैं। एकदम इजी तरीके से मैं आपको बताने वाली हूँ fruit custard कैसे बनाते हैं। और दो तरह की हम fruit custard की अलग अलग प्लेटिंग करेंगे, जैसे कि बच्चों को भी खाने में इंटरेस्टिंग लगे ऐसे, और एक बड़ों के लिए। तो आइए देखते हैं।
तो हम यहाँ पे एक बर्तन ले लेंगे, उसके अंदर हम दूध ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं एक लीटर दूध यूज़ कर रही हूँ। आप अपनी मर्ज़ी चाहे जितना आपको बनाना है उतना आप दूध यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे अमूल का ये एक लीटर वाली जो फुल फैट वाली आती है टी की, स्पेशल टी की, वो मैं यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी फुल फैट दूध यूज़ कर सकते हो इसके अंदर। तो फुल फैट दूध रहता है तो ज़्यादा हमारा कस्टर्ड क्रीमी और अच्छा बनता है। तो यहाँ पे मैं एक लीटर पूरा दूध ले लूँगी। और मैं गैस को अब ऑन कर दूँगी। दूध को हमको अच्छे से गर्म होने देना है। जैसे हमें लगेगा कि दूध अच्छे से गर्म हो रहा है, उसके बाद हम इसमें सा, सारी चीज़ें जो हमें ऐड करनी है वो ऐड करेंगे। मैं आगे आपको बताती जाऊँगी। दूध जब तक कि हमारा गर्म हो रहा है तब तक कि हम देख लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से फ्रूट हम ऐड करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने एक अनार लिया है जिसको मैं अच्छे से छीलूँगी, और यहाँ पे हमने एक एप्पल लिया है। आप अपने चाहे मर्ज़ी जितना आपको ऐड करना है फ्रूट। यहाँ पे हमने ग्रेप्स लिए, आप जो भी चाहे, जो सीज़न में जो फ्रूट मिलता है आप ऐड कर सकते हो। हमने यहाँ पे चीकू लिए हैं, हम हमारी ज़रूरत के मुताबिक डालेंगे। हमने केले लिए हैं, ये भी हमको जितने लगेंगे उतने डालेंगे। और मैंने ये कस्टर्ड लिया है, आप चाहे जो भी यूज़ कर सकते हो, मार्केट में सारे मिलते हैं। तो हम यहाँ पे एक कटोरी में दूध ले लेंगे। याद रहे दूध हमें ठंडा लेना है और उसके अंदर हमें ये कस्टर्ड ऐड करना है। तो मेरे पास ये स्पून है अंदर मेरे डब्बे में रखी हुई, तो मैं ये दो स्पून इसके अंदर कस्टर्ड ऐड करूँगी, कस्टर्ड पाउडर। तो ये एक स्पून हम ले रहे हैं और एक और स्पून हम इसमें ऐड करेंगे। टोटल मैं एक लीटर में दो स्पून कस्टर्ड पाउडर यूज़ कर रही हूँ। आप जितना थिकनेस रखना चाहे आप उतना डाल सकते हो। हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करना है, इसके अंदर लम्स नहीं रहने चाहिए वरना हमारे कस्टर्ड में भी लम्स हो जाएंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स करें।
एकदम अच्छे से इसको मिक्स करना है और उसके बाद हम इस, इसको कस्टर्ड में ऐड करेंगे। तो ये हमारा मिक्स हो गया है अच्छे से। अभी हम इसको कस्टर्ड में ऐड करेंगे। हमारा दूध भी अच्छे से गर्म हो गया है। तो याद रखें, एक साथ हमको पूरा नहीं डालना है, वरना दूध में भी लम्स हो जाएँगे। तो इसको हमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे डालना है आपको। और हमको इसको चलाते जाना है। हम ऐसे डाल देंगे तो उसमें लम्स हो जाएँगे। तो उसमें थोड़ा थोड़ा ऐड करना है और उसको हिलाते जाना है हमें। यहाँ पे आप देखो, जैसे मैं ऐड कर रही हूँ, इसे थोड़ा थोड़ा डाल के मैं चलाती रहूँगी ताकि इसमें लम्स ना हो। उसको चलाते रहेंगे अच्छे से, याद रहे वरना हमारा कस्टर्ड क्रीमी नहीं बनेगा, लम्स हो जाएँगे तो। हम इसमें थोड़ा थोड़ा ऐड कर रहे हैं और उसको अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। हमने सब डाल दिया है। अब इसको थोड़ी देर के लिए हम दो तीन मिनट के लिए हम इसको चलाएँगे ताकि ये हमने जो कस्टर्ड इसमें ऐड किया है पाउडर वो नीचे चिपके नहीं और अच्छे से सारा मिक्स हो जाए और लम्स ना हो। तो हम इसको दो तीन मिनट के लिए अच्छे से चलाएँगे। आप देख सकते हो इसमें एक भी लम्स नहीं है और अच्छे से मिक्स हो गया है। हम इसको थोड़ी देर के लिए अब ऐसे ही छोड़ देंगे। अभी देखो हमारा कस्टर्ड कितने अच्छे से हो गया है। तो अब इसमें हम करीबन सौ ग्राम के करीब हम इसमें शुगर डाल रहे हैं। मैंने ये जो मेरा चम्मच है, मैं इससे ही एक लीटर में एक, इससे ही एक स्पून डालती हूँ। तो ये मेरा एकदम सही हो जाता है। आपको जितना मीठा चाहिए आप उतना ऐड कर सकते हो। ये लगभग सौ ग्राम के करीब होगा। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर मिक्स करने के बाद दो तीन मिनट के लिए ही हम इसे चलाएँगे। फिर फ्लेम को हम बंद कर देंगे। उसके बाद उसको ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे। जब वो ठंडा हो जाएगा रूम टेम्परेचर पे तो फ्रिज में रख देंगे। उसके बाद हम उसके अंदर सारी चीज़ें फ्रूट वगैरह ऐड करेंगे, चॉप किया हुआ। तो अब इसको मैं रख देती हूँ साइड पे। अभी हमारा कस्टर्ड ठंडा हो गया है। अब उसके अंदर हम फ्रूट ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने अनार को एक छील के ले लिया है। ये पाइनएप्पल है जो हमने चॉप करके लिया है। और ये एक एप्पल लिया है हमने, उसको भी चॉप कर लिया है जीना जीना बारीक बारीक। और ये चीकू है, इसको भी हमने चॉप कर लिया है। तो तकरीबन मैंने दो चीकू यूज़ किए हैं। और ये हमने एक केला लिया था, उसको भी चॉप कर लिया है। और ये कुछ ग्रेप्स है जो मैंने ऐसे कट कर ली है स्लाइस में लंबा लंबा। आप चाहो ऐसे उसको कट कर सकते हो। अब इसमें हम सारी चीज़ें ऐड कर देंगे एक एक करके।
अब हम इसमें पाइनएप्पल जो हमने चॉप किया है वो डाल देंगे। पाइनएप्पल आपको याद रखना है, अगर ज़्यादा खट्टा है तो उसको थोड़ी देर के लिए आप पानी में छोड़ दो और फिर उसके बाद उसको वॉश करके अच्छे से नितार के फिर आप उसको ऐड करो, वरना आपका कस्टर्ड फट सकता है। अब हम इसमें हमने एप्पल डाल दिया है जो चॉप किया था, बनाना डाल देंगे जो हमने चॉप करके रखा था। अब इसके अंदर चीकू ऐड कर देंगे। जैसे सारी चीज़ों को कटोरी में से निकाल के लेंगे, अनार डाल देंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो इसके अंदर क्रीम भी आप ऐड कर सकते हो, जो अमूल का टेट्रा पैक मिलता है। ऑप्शनल है, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ पे अभी नहीं यूज़ कर रही हूँ, नहीं तो मैं ऐड करती हूँ, वो अच्छा टेस्ट देता है। अब हम इसको प्लेटिंग करेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था, मैं दो तरीके की प्लेटिंग करके आपको बता दूँगी किस तरीके से का करना है। हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। और एक इसके बाउल में निकाल के हम इसके ऊपर थोड़ी सी चॉकलेट क्रश की हुई डालेंगे ताकि बच्चों को खाने में, देखने में इंटरेस्टिंग लगे। जैसे हमने इसके ऊपर चॉकलेट डाली है और एक के ऊपर हमने काजू और बादाम से गार्निश किया है। आई होप ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। Thank.